मिरो आत्मी एता आजो दिन चर्या घटना क्रम को एगारूं चर्च मा छौं दोसां चर्च मा दिन को कारे भाय को थियो अब एस कारे को समापन गुधुली साज को उपयोग बन छौं साज बिहानी जतिके लगबग समान अवस्थाको रहने भाय को ले एसको महत्तो छौ फरक तो सुरे ढलनू रो उधाउनू हो तर यू फरक लाई छाड़े रहा हमिले परिश्थिति जनित रूपमा परने परभाब लगबग समान इस्थितिको रहने हुडा विहानी र साज को समय साधना को लागी जिवन विकास को लागी मुल्यवान रहांच अनुकूल रहांच अ तह अब साज लाई हमिले एकान तता थोरे अब स्वाहिम मा स्वाध्याय को रुपमा चिंतन मनन लाई जोड़े ने छों युपनी बौधिक कारे को लागी बौधिक आयम को लागी तितनी महत्य पुणच जगे अध्यात्मिक रुपमा अन्तस को आत्मिक भोग को संसार्म लाई भोगने र इसलाई भोबन को लागी ठीक संक देखने ठीक संक जानने युचे मता बनाऊना चिंतन मनन रेस द्वारा हुने जोन ग्यान छ इसको अभ्यास इसको महत्यो सभी भन्दा उच्च रहांच अतहा साज को समाय लाई थोरे भीड बाटा छुटाए रहा एसवत भिहान को समाय पनी ध्यान को नहीं छो तेहां पनी स्वयम को सत्ता नहीं हो तर ध्यान र चिंतन को अवस्था फरक हो यो बाधिक रुबाटा अध्यात्म को अभ्यास हो अतहा यो बाधिक कारे मा संगलंग न भायर अध्यात्म लाई बाहरी शरीर मा बिभाहार मा जोडने हो यह स्लाइड जोर्ण को लागी जुन विभेक जुन अन्तिष्ट कोण बनावनुछ यो धेरे मुल्लेवान को छ यो जब बन्च तब मानिस सहाज जुरूप मा बिद्र र बाहिर अध्यात्म र बिज्ञान बिभाहार र ज्ञान येसमा पक्त होंछ पुण जिवन पोगना पाऊंच अपुण ता समाप्त होंच अपांग ता समाप्त होंच अत्हा यो महत्त पुण चिंतन मनन स्वध्याय द्वारा दिष्ट को बिभेक पाएगर न ज्यान अनिस एस ज्ञानले बित्र अग्यें इस्थित्तिको अस्थित्तो र बाहिरा स्वरूपमाने र रूपमाने रहेको बाहिरी इन दुवेलाइप परिपुना रूपले भोगना उपयोगाना र इसमा आपुण बहान होना मानभी युग्रिता तायर गर्ड़ाच मानभी युग्रिता बनेगो ज्यान नहीं हो अतहा इस चिंतन मनन स्वाध्याएको लागी साथ लाए उपयोगरों यू नवन्दा सम्माई अज इसलाइ ठीक स्वागा बहान गर्ना ध्यान लाए पनी जोडना सक्छाउं योग लाए पनी जोडना सक्छाउं पनायाम लाए पनी जोडना सक्छाउं जुन भिहाना हमिले घरे का थेऊं तेसलाइ साथ माँ पनी जोडना सक्छाउं राव इसलाइ जोडने राव सहाज बनाऊ दै स्वेम माल्याऊ दै इसलाइ चिंतन मनन रस्वाध्याए विभेक कोपई अगिता गाने छूं अतहा साज्मा मौनता ध्यान न भायर मौनता साधन्ने छूं बिहाना मन ध्यान रा साज्मा मौनता ये ध्यान रा मौनता को अजो ध्यान को भन्दा बनी मौनता को महान महत्तो छूं फिर इस तो ध्यान इस आयाम मा उत्यकी महत्तो छूं फिर मौनता द्वे आयाम लाई जोडना सकने छेमाता बायको ले इसलाई दुबर महत्तो को रूप मा लियेको हो ध्यान ले एक आयाम मां जानको लागी सहज बनाऊ छबने मौन ताले दुबहिलाई जोडनेच भीत्र रब भाहिर दुबहिलाई जोडनेच तो एस चिंतन मनन स्वध्याएमां हम ले मौनता साधनालाई साधने छाऊं यो जिबन को यो जिबन विकास को यो मौनता यो मौनतामा रहने आसन तो ये स्वेम को इस्थिति जाहां फित्र रब भाहिर परिपोना रुपले देखना सकेंच परिपोना रुपले भोगना सकेंच परिपोना रुपले रहना सकेंच परिपोना रुपले रहना सकेंच बहना यह स्थिती जिबन को लागी मुल्लेवांच अतो यह स्लाई सांस को समाईमा उन्या तो यह बिहान को समाईमा पने उपयोगा न सकिन छा न तरह मेले हां सांस के समाईमार जोडें मौनता क्यों पहिला मौनता भित्र रब बाहिर दुवे को मद्धेस्तता हो मौनता भित्र रब बाहिर दुवे को मद्धेस्तता हो अतो यह स्लाई इन्रिया लाई पने अज़ा ठोच रुपमा आखालाई नप्पोन हेराई नप्पोन रुपले बंद मद्धेम रुपमा ख़लने छाओं इसरी मद्धेम आखाको हेराई द्वारा लगबग ध्यान को इस्तितिमा रहेर देखनु युश्तिती साची सम्म जानुपने छाओं चिन्तन मनन रश्वध्याय को लागी हामिले जुन विशेले चानने छाओं येसलाई हाल कर देख साची सम्म जाने छाओं आफुले चिन्तन मनन रश्वध्याय द्वारा तेश विशेले हाल गाने छाओं तो परसंग याता आपनो विगत को गटना होश्च जस्तिते आफुलाई अपवित्र मा राहेको छो कुंठा मा राहेको छो क्यों आपनो स्मिर्ति मा आई रहन छो येसलाई हल गार्न को लागी होश्च या बतमान को नहीं दिन चर्य हमा तो कोई आप्रोनता कारे को होश्च या भविश्यखो लागी जसुकी होश्च येसलाई उठावने छाओं एसलाई चिंतन मनन रस्वध्यायमा ल्यावने छाउं रसलाई सहाज रूपले हाल गर्दे सक्छी समझाने छाउं मौन्ता आसनमा एती यो काम हामेले पोना गर्ना सक्यों पने दीन को एउटा नहीं सही एउटा मात्र बिगत को घटना जो इसमिर्टी मा आई रहन छो जो अपन छो आपुलाई कुन ठीत पार्दा छो जसली आपुलाई दुखीत पार्दा छो तियो इसमरण मा आउने तियो दुखको तियो कुण्ठा को तियो अपनता को तियो अज्यानता को इस्तो अठ्यार तियो घटना लाई विशेक रुपमा उठाऊना सक्छाँ या बरतमान को आजेको दिनको या भविशेको जेशुके लक्षे होस्ट इसला उठाए र आज stairs, Ferrमा influ lagi में लिए इसमा थी चेंतन मनं अ य। लागध लेकोपयोग गर्दे इसला इसलां зачем मा हल गर्दे इसलां अजरुपमा बोध कर्दे शहरुपमा इसलां गर्दे Si मां थी सह्चचा देर इसलाई साक्छी समलियर जान। साक्छी ले देखन। जब साक्छी ले देखने छान। तब तियो दुखहको भयपनी हल होन चान। या भविष्य को भयपनी ठीक, कारे रुप, कारे योजना बन द छान। इसको लागी हमी योग्य बंदा छों रहामी त्य प्रीरुप में लागना सकता छों यह बर्तम्भान को आज ही कुद दिन को घटना उठाई यह कुद थियो भने बने इसलाई और कुद दिन यह आज ही पुरा गने चां की यहां मृत्यों को योग्यता बनावना छॉ मृत्यों को योग्यता न भैशनमा हमी सुतनसक्तै न भॉले को लागी आजको या बिगवत को कुणे पने गटना को कुण ठालेर हामी शुट न सकताई नौ तो नहीं लेर जानू पर सेदे में त्यो घटित भय बने तो यू शरीर जुन्सुके बलामा अलग बनना सक्छु ने त्यो जुन्सुकी समयमा आउना सक्छु अता इस कारण हामीली नौ भंदा अगावज मेरिकत्यु को युग्यता बनावनुँछ एसोत हर पल पायला हर छयाँ हैं मेरिकत्यू युग्य बितावनुपने हम्छ तर जो अग्यानता मच्छूं जो साधना मच्छूं जो साधक हाउं ता हरो को लागी कम से कम दिन को लागछेत अहुष न बन शुद्धिन तैस को लागी सैद्धान्तिक रूपले ज्ञान को रूपले अंतस्कराण बाटने पवित्र तहांसिल करना को लागी आपीना शत्ते लाई आपीनो कुंठा?, आपीनो जोट लाई तेस्ब फिर कारे में गये रहा सप्ते में बदलनों उपले जुंको लागी सैद्धान्तिक सहर्ता आविसिक पार्षी ज्यान आविसिक प्छा ग्यान सइदान्तिक बहस सइदान्तिक चिंतन मनन स्वध्याय भने कुग्कि हो तो कुने बने विशे उठाईयों रत्येस को कारण सम्मध जान। रत्येस कारण मां गई बच्छी तिसलाई निवारण गणको लागी। जो जे जस्तु उपाय रहांचा तिस उपाय मां हिंड। तिस उपाय डाई अपनाउन। तो यहां चिंतन मनन स्वध्याय को एती महत हो कि जन्सुके उठाईय को विशे एस चिंतन मनन स्वध्याय में उठाईय को विशे को कारण को बोद्गम्मेता, कारण को ज्यान। आमित इसको कारण समझाँ, इसको मूल कारण की हो। तब तेहां धेर आयाम हरो आउने छन्द। तिस सबै आयाम लाई सो जिम्मेवारिता को आधारम। यो याद्रोष सो जिम्मेवारिता को आधारमा, अंतीम जिम्मेवार अफ़े हो। अंतीम जवाफ तहे अफ़े हो। यो ज्यान को आधारमा यो आधार ने यही नही हो। फेर यहला आधार बनाई रहनू बनेको हुई ना कि आधार ने सोजिम्मेवार हो जब हामी स्वयम्प सत्ता मा जांचूं जब चिंतन मनन कर्छूं जब कारण समा जांचूं इसको पुरे दोस अफेले लिनु पनेच। जब बुद्धी बन्दा छा तो पुरा दोस अफेले लिनु पनेच। जब समा बुद्धी बन्दाईना तब समा बाली निर्भर तालाई उठाए रहनिले। फरिष्टिकी मलाई दोस्टिना सक्छूं एक हथ सम्मा तर यूपनी अध्यात्मामा स्विकारे छाईन। ती नाकी बुद्धी बन्नेच, बुद्धी छा, बुद्धी उपयोकुमा भयको छाई न, तो उसको पूरुबजान्मको भल शरूब उस्थले, तो परिष्थीती पाईको हो, तो बाली निर्भरतामा परिष्थीती पाऊंच, तो पनी उसको पहिलागेई, स इच्छा हो, उसको नहीं इच्छा हो त्युव अनुकुल पायो या पायदा एशलाई पानी दोस धिना पायदमी चाहिदा एधी बिज्यानको अंदो अखाले बालले निर भाता को परिस्टिती लाई दोस धिन छाबने एधी बुद्धी पानि ओ commitment 12-14 बसको मेर भयो तो अब धिन पाईने छाई न तो उसका हाथ में बुद्धी छो अब संपुन रुप्रे जवाफ तेही बिक्ति बनने छो यही आधार ले जुन्सुके विशय को तेसमा उठान भय को विशय को कारण समझ जाने छों तेहां समल जाना चिंतन को दुन्दात्मत इस्थिति पार गर्न पने उच्छो यहां सांती यहां आनंद यहां स्वहिम को सत्तामा इस्थिति रहाई रहन परदाच्छो अतो एसमा ध्यान पनेयां राय योग लाई पने थोरे जोडन सक्छों स्वहिम को सत्तामा इस्थित भाई सके पचे तेश टाइतन नेता तेश अलाव कित तेव इस्सुरिय था ते मक्चा इस्थिति को सक्ती संगई तेश सक्ती ओस ती अपनाई योश एसलाई अपना हुँदै हमें चिंतन बहुत दिक कारे गरने छों पुनत आशन मवन आशन तब फरस्टेशन मा जाने चाई तेव दुख कोई इस्थिति थिओ भने पने उसले अरुलाई दोस्ति ने चाई ना फिर फरस्टेशन आउने चाई ना फिर नहिरास्षेता बनने चाई तो आशा बादी बनने चाई उसले बदलने चाटेश लाई बदलने कला आउसिक पाने चाई इहां विचार तुम बुद्धिको उपएक ता त स्वेचिक पाने पाने चाई बुद्धिक त बसमा भाय के हुनु पाने चाई एदि बुद्धि बसमा चाई ना भने चिंतन, मनन, स्वध्धाय ता उसलेगा न सकने चाई ता बुद्धि बसमा हुनु पाने चाई बुद्धि बसमा ता साधक को लागी जिबन विकास को लागी यो धिरे पहिला नहीं लेवनु पाने हुन्छ तो द्यान साधनामा इरो अन्य चिंतन द्वारा, जिबन संसार को चिंतन द्वारा हैंगी बुद्धि लाई पहिलाने बसमा ल्याउनु पाने हुन्छ एस पथी बुद्धि बसमा हुस मन, मन को सत्ता, स्वयम को सत्ता बनी सकेगु हुस स्वयम मैस्ठीट एस सत्ता मा मौनता अन्य चिंतन मनन मौनता को भोग लायो एसमा इसे उठान गरनु पाने चा कोही अजे आपनो बिगत को दुख को इसमारान बाकि चाए बने उसले पने उपयोग गरना सक्ष एसलाय अपना अन्य सक्ष रहल गरना सक्ष या चाहिन बने जो मौनता को इस्तिती सार्न सक्ष एसमा इस्तित रहन सक्ष उसलेता धेरे पहिलाने आपनो बिगत लाय चालंग एना जस्ते बनावन पाने हुन्छ मौनता को भोग द्वारा बर्तमान को आजको दिन भविश्य को शुरूप लाई रूप्रे खालाई आमेले चिन तन्मा ल्याउन पाच्छ ल्याउं र दिन लाई सफल रूप्रे घोचित करूं रैसको सम्वाएं त्यों पने आपने परिश्थिती अनुसार् जिवनु उपयूगत रहां छो एक घंटा दुई घंटा या अजी कम या अजी बड़ी जत्ति यांपुसांग छो जिबन को लागी जस्टे जत्ति उपयूग गर्दे आयको छो फिर यो जिवन जगद संसार जैविक ता सभी को लागी होस। यह अनुसार स्वाइचिक जिवन लिला को यो गधुली सहांश को पयोगरों। और भोली बेलुका को खाना और निद्र को तया रिक संगे अन्तिम चर्चा मांजुटने छो आजो को लागी होती ने।